नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम जीव विज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। ये सभी जो आपके महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे जीव विज्ञान के, ये सभी प्रकार की परीक्षाओं में बार बार पूछे गए प्रश्न होंगे। तो इन प्रश्नों का बिल्कुल ध्यान से अटेंड कीजिएगा। इन प्रश्नों को आप बिल्कुल ध्यान से एक बार जरूर देख लीजिए, क्योंकि अगर आपकी आगे जो भी परीक्षाएँ होने वाली हैं तो उन परीक्षाओं में आपके एग्जाम में इस वीडियो से दो से तीन प्रश्न देखने को मिल सकते हैं जीव विज्ञान के सेक्शन में। तो यह जो आपका वीडियो है सभी प्रकार की परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज का हमारा जो वीडियो है इसमें हमने कौन-कौन से बेहतरीन जीव विज्ञान के प्रश्नों को सम्मिलित किया हुआ है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, एक वयस्क मानव शरीर में जल का लगभग कितना प्रतिशत होता है, आपको बताना है। तो एक वयस्क जो मानव शरीर होता है इसमें जल का लगभग कितना प्रतिशत होता है, तो आप याद रखिएगा, आप एक मानव शरीर में लगभग जल जो होता है वह साठ से लेके सत्तर, साठ से लेके सत्तर प्रतिशत के मध्य पाया जाता है। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। तो दिए गए ऑप्शंस में से आपका राइट आंसर हो जाएगा सिक्सटी फाइव परसेंट, यानी कि साठ से सत्तर परसेंट के मध्य में जो है जल पाया जाता है मानव शरीर में। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तो आप इसे ध्यान से याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, मानव शरीर में किस तत्व का प्रतिशत सबसे अधिक होता है, यानी कि यहाँ पे तत्व की बात हो रही है, एलिमेंट की बात हो रही है। तो मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में आपको मिलेगा ऑक्सीजन मिलता है, सबसे अधिक मात्रा में ऑक्सीजन होता है, पहले नंबर पे होता है। उसके बाद आपका कार्बन होता है, कार्बन के बाद आपका क्या आ जाता है, तो कार्बन के बाद आता है मानव शरीर में किसका नंबर, तो आपका आता है तीसरे नंबर पे हाइड्रोजन होता है। हाइड्रोजन के बाद आपका आता है नाइट्रोजन, चौथे नंबर पे होता है। नाइट्रोजन के बाद आपका आता है कौन सा तत्व मानव शरीर मिलता है, तो कैल्शियम। कैल्शियम के बाद आपका आता है फास्फोरस। तो ये सारे तत्व आपको याद रखने हैं। सबसे अधिक मात्रा मानव शरीर में आपका होता है हाइड्रो ऑक्सीजन होता है, सॉरी सबसे अधिक मात्रा में मानव शरीर में ऑक्सीजन मिलता है। फिर आपका कार्बन मिलता है, कार्बन के बाद हाइड्रोजन मिलता है, हाइड्रोजन के बाद नाइट्रोजन मिलता है, नाइट्रोजन के बाद कैल्शियम, और सबसे लास्ट में कैल्शियम के बाद आपका आ जाएगा फास्फोरस। तो ये क्रम आपको याद रखना है, सबसे अधिक मात्रा में मानव शरीर में कौन सा तत्व मिलता है, सबसे कम मात्रा में यह आपसे पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बार बार कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। तो मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी आपकी होती है, इसका नाम होता है स्टेपिज, यानी कि ऑप्शन आपका जो ए है हंड्रेड परसेंट सही है। जो स्टेपिज होती है यानी कि कान की हड्डी इसको हम कहते हैं, स्टेपिज जो होती है कान की हड्डी होती है, तथा यह मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है। तो आप इसे याद रखिएगा। वही मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है, तो फीमर। फीमर जो होती है यह मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी होती है। यह कहाँ पाई जाती है, तो यह आपको मिलेगी जांघ में, जांघ में मिलती है यह हड्डी, जो कि मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी होती है। तो इसके बारे में भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आप हमारा है, मनुष्य की खोपड़ी में कुल कितनी हड्डियां होती हैं? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है।
तो मनुष्य की खोपड़ी में कुल कितनी हड्डियाँ होती हैं? तो आप ध्यान दीजिएगा, मनुष्य की खोपड़ी जो होती है, मनुष्य का जो स्कल होता है उसमें अस्थियों की संख्या कुल होती है आपकी 28, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही हो जाएगा। मानव की खोपड़ी में, मानव के स्कल में जो है कुल अस्थियाँ होती हैं 28, यानी कि ऑप्शन ए आपका 100% सही, आप इसे ध्यान दीजिएगा, 28 अस्थियाँ पाई जाती है मानव की खोपड़ी में, तो ऑप्शन ए आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा लवण मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो सबसे अधिक मात्रा में कौन सा लवण मानव शरीर में मिलता है? तो आप ध्यान दीजिएगा, कैल्शियम फास्फेट दिए गए ऑप्शंस में से राइट आंसर हो जाएगा कैल्शियम फास्फेट। यहाँ पे मानव की हड्डियों में होगा, यहाँ पे मानव शरीर की हड्डियों में यहाँ पे प्रश्न आना चाहिए था, तो थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है। तो मानव हड्डियों की यहाँ पे बात हो रही है, तो मानव हड्डियों में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा आ, किसकी मात्रा सबसे अधिक होती है, किस लवण की? तो कैल्शियम फास्फेट इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप इसे ध्यान दीजिएगा, मानव शरीर की जो हड्डियाँ होती हैं, मनुष्य की हड्डियों में जो है सबसे अधिक मात्रा में कैल्शियम फास्फेट पाया जाता है, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, कैल्शियम फास्फेट जो होता है यह मानव हड्डियों में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला लवण होता है। तो ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, मनुष्य में मनुष्य के शरीर में पसलियाँ के कितने जोड़े होते हैं, यानी कि मनुष्य का जो शरीर होता है उसमें पसलियों के कुल कितने जोड़े मिलते हैं? तो मानव के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? तो ऑप्शन ए यानी कि सॉरी ऑप्शन बी यानी कि बारह जोड़े कुल होते हैं। मानव शरीर की मानव के शरीर में पसलियों के कुल कितने जोड़े होते हैं? तो बारह हो जाएंगे राइट आंसर आपके। तो ऑप्शन बी आप इसे बिल्कुल ध्यान से याद कर लीजिएगा। जो मानव का शरीर होता है उसमें पसलियों की कुल संख्या होती है बारह जोड़ी, यानी कि टोटल मिला के चौबीस पसलियाँ पाई जाती हैं। तो आप जोड़ी अगर पूछे तो बारह हो जाएगा, अगर कुल संख्या पूछे तो चौबीस हो जाएगा। तो दोनों आपको याद रखना है, जोड़ी हो जाएगा तो बारह और कुल पूछेगा तो चौबीस राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी किस प्रकार की होती है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो पैर की जो हड्डी होती है एकदम ठोस होती है, एकदम मजबूत होती है। तो ऑप्शन आपका जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा। जो पैर की हड्डी होती है वो बिल्कुल ही ठोस होती है, तो ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है। और जो शल्य क्रिया होती है, जो ऑपरेशन होता है, ऑपरेशन में आर्थोप्लास्टी का क्या का मतलब आर्थोप्लास्टी जो होता है, शल्य क्रिया में जो आर्थोप्लास्टी की क्रिया की जाती है वह क्या होती है आपको बताना है। तो आर्थोप्लास्टी क्या होता है शल्य क्रिया में? तो आर्थोप्लास्टी के अंतर्गत किया जाता है कुल्हे के जोड़ का प्रतिस्थापन, यानी कि ऑप्शन आपका जो सी है बिल्कुल सही हो जाएगा। जो हिप ज्वाइंट होता है उसका जो रिप्लेसमेंट होता है उसको इंग्लिश में कहते हैं कुल्हे के जोड़ को हिप ज्वाइंट। तो हिप ज्वाइंट का जो रिप्लेसमेंट होता है वो आर्थोप्लास्टी के अंतर्गत किया जाता है, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, प्रत्यस्थ ऊतक जो हड्डियों को एक साथ पकड़े रहता है उसको हम क्या कहते हैं, यानी कि उस ऊतक को आपको बताना है जो हड्डियों को पकड़े रहता है आपस में।
तो आप ध्यान दीजिएगा लिगामेंट, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही हो जाएगा। लिगामेंट ऐसे ऊतक होते हैं जो हड्डियों को एक साथ पकड़े रहते हैं। तो ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है। हड्डियों को आपस में पकड़े रहने वाले ऊतक को हम कहते हैं लिगामेंट, यानी कि स्नायु, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही, आप इसे ध्यान दीजिएगा। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, दांतों पर जमी परतें किसकी बनी होती हैं? तो दांतों पर जो परतें जम जाती हैं वो किसकी बनी होती हैं? तो भोजन के कण, थूक, मुख अम्ल और बैक्टीरिया से ये परतें बनी होती हैं। तो ऑप्शन आपका जो डी है बिल्कुल सही हो जाएगा। दांतों पर जो परतें बन जाती हैं ये परतें भोजन के कण, थूक, मुख अम्ल और बैक्टीरिया की बनी होती हैं। तो ऑप्शन आपका डी हंड्रेड परसेंट सही है। अगला प्रश्न यहाँ पर हमारा है, नाखून को काटते समय हमें दर्द का अनुभव क्यों नहीं होता है? तो नाखून काटते समय हमें दर्द का अनुभव क्यों नहीं होता? क्योंकि जो नाखून जो होता है वह मृत कोशिकाओं के द्रव्य का बना होता है, जिसमें रक्त यानी कि ब्लड का संचरण नहीं होता है। इसी कारण से नाखून काटते समय हमें दर्द का अनुभव नहीं होता। तो ऑप्शन आपका जो सी है बिल्कुल सही हो जाएगा। नाखून जो होता है वह मृत कोशिकाओं का बना होता है तथा इसमें रक्त का संचरण नहीं होने के कारण नाखून जब हम काटते हैं तब हमें दर्द का अनुभव नहीं होता है। तो ऑप्शन आपका सी हंड्रेड परसेंट सही है। इसके बाद अगला प्रश्न आप हमारा है, हड्डी तथा दांतों के निर्माण के लिए निम्नलिखित में से किन की आवश्यकता होती है, आपको बताना है। तो हड्डियों तथा दांतों के निर्माण के लिए इसमें से किसकी आवश्यकता होती है सबसे ज़्यादा? तो कैल्शियम और फास्फोरस की, यानी कि ऑप्शन आपका जो डी है बिल्कुल सही हो जाएगा। हड्डियों के निर्माण में और दांतों के निर्माण में कैल्शियम और फास्फोरस फास्फोरस की सबसे अधिक आवश्यकता होती है। तो ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही है, कैल्शियम और फास्फोरस। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, मनुष्य के जीवन काल में कुल कितने दांत दूसरी बार विकसित होते हैं, आपको बताना है। तो मनुष्य के जीवन काल में और कुल कितने दांत होते हैं जो दो बार विकसित होते हैं? तो टोटल 20 दांत मनुष्य में ऐसे होते हैं जो दो बार विकसित होते हैं। तो इनके बारे में आपको याद रखना है, मानव में 20 दांत ऐसे होते हैं जो दो बार विकसित होते हैं। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन आपका जो सी है बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आप हमारा है, और निम्नलिखित में से कौन सा हमारे शरीर का सबसे दृढ़ भाग है, आपको बताना है। तो हमारे शरीर का सबसे दृढ़ भाग होता है इनेमल, इसको हम इंग्लिश में कहते हैं इनेमल और हिंदी में कहते हैं दंतवल्क, यानी कि ऑप्शन आपका जो और डी है बिल्कुल सही हो जाएगा। जो दंतवल्क होता है, जो इनेमल होता है, यह मानव शरीर का सबसे दृढ़ भाग होता है। तो ऑप्शन आपका जो डी है बिल्कुल सही, आप इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके बाद अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ पे हमारा क्या कह रहा है देख लीजिए, मानव शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशियां जो होती है कहाँ पाई जाती हैं?
तो मानव शरीर की सबसे मजबूत जो मांसपेशियाँ होती हैं वो पाई जाती हैं जबड़े में, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है। जबड़े में जो है सबसे मजबूत मांसपेशियाँ पाई जाती हैं मानव शरीर में, यानी कि ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है, जबड़े में, यानी कि ऑप्शन डी आप इसे याद रखिएगा। जबड़े की जो मांसपेशियाँ होती हैं सबसे मजबूत मांसपेशियाँ होती हैं, तो इनके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा क्या कह रहा है, हमारे जीभ का कौन सा भाग होता है जो कड़वाहट का अनुभव करता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो कड़वाहट का अनुभव हमारे जीभ का कौन सा भाग करता है? तो आप ध्यान दीजिएगा, कड़वाहट का जो अनुभव होता है हमारे जीभ का जो पीछे का भाग होता है वह करता है, यानी कि ऑप्शन आपका जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा। जीभ के पीछे का जो भाग होता है वह कड़वाहट का अनुभव करता है, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके बाद जीभ का जो अग्रभाग होता है, आप इसे ध्यान दीजिएगा, जीभ का जो अग्रभाग होता है वह मीठे का अनुभव करता है, मीठे का अनुभव करता है। वहीं जीभ का जो पास हिस्सा होता है, यानी कि पीछे का जो हिस्सा होता है, यानी कि आपका जो पीछे का भाग होता है, जो पक्ष भाग होता है, वह कड़वे का यानी कि कड़वाहट का अनुभव करता है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, और मानव शरीर में पाचन का जो अधिकांश भाग होता है कौन सा अंग संपन्न करता है, यानी कि मानव शरीर में पाचन का जो सबसे ज़्यादा हिस्सा होता है वह कहाँ पे संपन्न होता है, यानी कि पाचन क्रिया सबसे अधिक कहाँ पे संपन्न होती है? तो पाचन का जो अधिकांश भाग होता है वह छोटी आंत में संपन्न होता है, यानी कि ऑप्शन आपका जो डी है बिल्कुल सही हो जाएगा। पाचन का जो सबसे अधिकांश भाग होता है वह छोटी आंत यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन में संपन्न होता है। तो ऑप्शन आपका बी हंड्रेड परसेंट सही है, इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके अलावा अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, और मनुष्य की मुख गुहा में निम्नलिखित में से किसका पाचन प्रारंभ होता है? तो मनुष्य के मुख गुहा से आ, किसका पाचन प्रारंभ होता है? सबसे पहले तो आपका हो जाएगा कार्बोहाइड्रेट, यानी कि ऑप्शन आपका जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा। मनुष्य की मुख गुहा से सबसे पहले जो है कार्बोहाइड्रेट का पाचन जो है प्रारंभ होता है, तो ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है। इसके बाद अगला प्रश्न आप हमारा है, लार निम्नलिखित में से किसके पाचन में सहयोग करता है? तो लार जो होता है यह स्टार्च के पाचन में सहयोग करता है, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, स्टार्च के पाचन में। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, एंजाइम मूलतः क्या होते हैं? तो एंजाइम मूलतः क्या होते हैं? तो एंजाइम जो होते हैं एक बायो उत्प्रेरक होते हैं, यानी कि यह एक प्रोटीन होते हैं। तो ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही जाएगा, इसको आप प्रोटीन कह लीजिए तो बायो उत्प्रेरक कह लीजिए, दोनों आंसर आपका सही है। यह जो होते हैं एंजाइम जो होते हैं बायो उत्प्रेरक होते हैं, तो इसे भी आप याद रखिएगा, यानी कि यह एक प्रोटीन होते हैं, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। अगला प्रश्न यहाँ पर हमारा है, और निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम ग्लूकोज को इथेनॉल में, आप बताइए इसमें से कौन सा एंजाइम है जो ग्लूकोज को इथेनॉल में परिवर्तन करने को प्रेरित करता है?
तो दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा एंजाइम है? तो आपका हो जाएगा जाई, आपका हो जाएगा जाइमेज एंजाइम, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है। जो जाइमेज एंजाइम होता है यह ग्लूकोज को इथेनॉल में परिवर्तन करने के लिए प्रेरित करता है, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही हो जाएगा, जाइमेज एंजाइम। तो इसके बारे में आपको ध्यान देना है। आपको बताना है जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने में उत्तरदायी उत्तरदायी पदार्थ कौन सा होता है? तो रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को आप ध्यान दीजिएगा, जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की आप प्रक्रिया को तेज करने वाला उत्तरदायी पदार्थ इसमें से कौन सा होता है? तो एंजाइम होता है। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। जैविक सिस्टम में रासायनिक प्रक्रिया और रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने वाला जो कैटलिस्ट होता है, जो जो तेज करने वाला कैटलिस्ट होता है उसको हम कहते हैं एंजाइम, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही हो जाएगा। एंजाइम क्या होते हैं? तो ये बायो उत्प्रेरक यानी कि प्रोटीन होते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, निम्नलिखित में से किसकी उत्पत्ति का कार्य, किसकी उत्पत्ति का कार्य यकृत, यानी कि यकृत के द्वारा इसमें से क्या उत्पत्ति, किसका उत्पादन किया जाता है? तो आप ध्यान दीजिएगा, यकृत के द्वारा जो है, तो यकृत किसका, किसकी उत्पत्ति करता है? तो यूरिया की, यानी कि ऑप्शन आपका जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा। जो यकृत होता है इसका मेन कार्य आप समझ लीजिए, जो अमोनिया होता है, जो विषाक्त अमोनिया होता है, जो जहरीला अमोनिया होता है, इसको अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित करने का कार्य कौन करता है? तो यकृत का ही कार्य होता है अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित करने का। तो इसे आप याद रखिएगा। इसके अलावा जो आपका यकृत होता है, यकृत में ही, लीवर में ही पित्त का उत्पादन होता है, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पर हमारा है, और मानव शरीर में पित्त का उत्पादन कौन सा अंग करता है? तो पित्त का उत्पादन जो होता है मानव शरीर में कहाँ पर होता है? तो यकृत यानी कि लीवर में होता है। तो ऑप्शन आपका जो है ए बिल्कुल सही हो जाएगा, लीवर में यकृत का उत्पादन होता है। तथा जो लीवर होता है, जो यकृत होता है, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। तो इसे आप याद रखिएगा, जो यकृत है यह मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही है, यकृत। अगला प्रश्न आप हमारा है, लाइपेज नामक एंजाइम का स्रोत क्या है? तो लाइपेज यहाँ पे है, तो लाइपेज नामक एंजाइम का स्रोत क्या होता है? तो लाइपेज नामक एंजाइम का स्रोत होता है अग्नाशय, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है। लाइपेज नामक, लाइपेज नामक एंजाइम का स्रोत होता है अग्नाशय। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आप हमारा है, मानव शरीर में निम्नलिखित में से कौन सा पाचन एंजाइम नहीं है? इसमें से आपको बताना है कि कौन सा एंजाइम जो है पाचन एंजाइम नहीं है। तो इसमें से पाचन एंजाइम कौन सा नहीं है? तो ऑप्शन आपका जो है हो जाएगा बी बिल्कुल सही हो जाएगा। जो गैस्ट्रिन होता है यह पाचन एंजाइम नहीं होता है, तो ऑप्शन आपका जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके अलावा आपका ट्रिप्सिन हो गया, टाइलिन हो गया और पेप्सिन हो गया, ये सभी पाचक एंजाइम होते हैं, लेकिन इसमें से जो गैस्ट्रिन है यह पाचक एंजाइम नहीं होता, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न यहाँ पर हमारा है, मानव शरीर में प्रोटीन का पाचन निम्नलिखित में से किस अंग से प्रारंभ होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न।
तो मानव शरीर में जो प्रोटीन का पाचन होता है निम्नलिखित में से किस अंग से प्रारंभ होता है? तो यह प्रारंभ होता है प्रोटीन का पाचन आपका अमाशय से प्रारंभ होता है और सबसे लास्ट में कहाँ पर संपन्न होता है? तो छोटी आंत में, यानी कि प्रारंभ आमाशय से होता है और पूरी तरह से यह इसका पाचन संपन्न होता है आपका छोटी आंत में। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। यहाँ पे प्रारंभ पूछा गया है तो प्रोटीन के पाचन का जो प्रारंभ है यह आमाशय से स्टार्ट होकर कहाँ पे खत्म होता है? तो छोटी आंत में यह पूरी तरह से इसका पाचन हो जाता है। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, यानी कि हमारे पाचन का सबसे अधिक जो भाग होता है कहाँ पे संपन्न होता है? तो छोटी आंत में, मैंने इसके बारे में आपको बताया था। अगला प्रश्न आप हमारा है, प्रोटीन के पाचन में कौन सा सहायक एंजाइम है? तो प्रोटीन के पाच, पाचन में कौन सा सहायक एंजाइम है? तो ट्रिप्सिन, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है। जो ट्रिप्सिन होता है यह प्रोटीन के पाचन में सहायक एंजाइम होता है, तो ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आप हमारा है, मानव शरीर में पुच्छ की पुच्छ कौन सी संरचना में संलग्न होता है? तो मानव शरीर में जो पुच्छ होता है या कौन सी संरचना में संलग्न होता है? तो बृहदांत में, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही हो जाएगा। मानव शरीर में जो पुच्छ होता है जिसको हम अपेंडिक्स कहते हैं, यह जो होता है बृहदांत में संलग्न होता है, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। तथा यह एक अवशेषी अंग होता है, जो पुच्छ होता है, जो अपेंडिक्स होता है, यह एक अवशेषी अंग होता है जो बृहदांत में संलग्न होता है, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। इसके बाद अगला प्रश्न आप हमारा है, मानव शरीर में अतिरिक्त ग्लूकोज, आप बताइएगा मानव शरीर में, तो मानव शरीर का जो अतिरिक्त ग्लूकोज होता है यह ग्लाइकोजन में परिवर्तित होकर कहाँ पर भंडारित होता है, आपको बताना है। तो मानव शरीर का जो अतिरिक्त ग्लूकोज होता है यह ग्लाइकोजन में परिवर्तित होकर कहाँ पे भंडारित होता है? तो यकृत यानी कि लीवर में, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही हो जाएगा। मानव शरीर का जो अतिरिक्त ग्लूकोज होता है यह ग्लाइकोजन में परिवर्तित होकर यकृत में भंडारित होता है, तो ऑप्शन आपका जो सी है बिल्कुल सही हो जाएगा, यकृत में। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, और यकृत एवं मांसपेशियों में ऊर्जा किस रूप में जमा होती है? यकृत एवं मांसपेशियों में जो ऊर्जा होती है यह ग्लाई, ग्लाई, ग्लाइकोजन के फॉर्म में जमा होती है, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, ग्लाइकोजन के फॉर्म में जमा होती है ऊर्जा यकृत और मांसपेशियों में, तो ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? तो मैंने आपको बताया था लीवर यानी कि यकृत जो होती है या मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है, यानी कि ऑप्शन आपका जो सी है बिल्कुल सही हो जाएगा, यकृत यानी कि लीवर। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, पित्त का संचय कौन सा भाग करता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो पित्त का संचय जो होता है मानव शरीर का कौन सा भाग करता है? तो पित्त का जो संचय होता है यह मानव शरीर के पित्ताशय में होता है, यानी कि ऑप्शन आपका जो डी है बिल्कुल सही हो जाएगा। पित्त का संचय कहाँ पे होता है? यह पित्ताशय में होता है, आपको याद रखना है। इसके अलावा पित्त का स्राव किस अंग में होता है आपको बताना है।
तो यहाँ पे पित्त का संचय, तो यहाँ पे तैंतीसवें का आपका हो जाएगा पित्ताशय हो जाएगा। यहाँ पे चौंतीसवां प्रश्न यहाँ पे हम देख रहे हैं, तो चौंतीसवां प्रश्न हमारा यहाँ पे क्या कह रहा है, पित्त का स्राव किस अंग द्वारा होता है? तो पित्त का जो स्राव होता है यह यकृत के द्वारा होता है, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही हो जाएगा। पित्त का जो स्राव होता है यह यकृत के द्वारा होता है, तो ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही हो जाएगा। दोनों आपको याद रखना, अगर पित्त का संचय पूछ ले तो आपका आंसर हो जाएगा पित्ताशय में पित्त का संचय होता है। वहीं अगर पित्त का श्रावण पूछ ले तो पित्त का जो श्रावण होता है, पित्त का जो स्राव होता है यह यकृत के द्वारा किया जाता है, तो आप इसे दोनों याद रखनी रखिएगा। अगला प्रश्न यहाँ पर हमारा है, पित्ताशय में उपस्थित पत्थर निम्नलिखित में से किसके पाचन को प्रभावित करता है? तो पित्ताशय में उपस्थित जो पत्थर होता है वह निम्नलिखित में से किसके पाचन को प्रभावित करता है? तो वसा के, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, वसा के पाचन को प्रभावित प्रभावित करता है पित्ताशय में उपस्थित पत्थर, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन सी यानी कि वसा। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम प्रोटीन को एमी, एमिनो अम्ल में विघटित करता है? तो इसमें से जो पेप्सिन नामक एंजाइम होता है, आप ध्यान दीजिएगा ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही, जो पेप्सिन नामक एंजाइम होता है यह प्रोटीन को एमिनो एसिड यानी कि एमिनो अम्ल में परिवर्तित यानी कि विघटित करता है। तो ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, पेप्सिन जो एंजाइम होता है यह प्रोटीन को एमिनो अम्ल में विघटित करता है, तो ऑप्शन सी आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आप हमारा है, मानव शरीर में दांत कितने प्रकार के होते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? टोटल चार प्रकार के जो दांत होते हैं मानव शरीर में पाए जाते हैं, कौन कौन से होते हैं, तो आप इनको याद रखिएगा। एक हो जाएगा आपका कृतंक यानी कि इंसीसर्स, दूसरा कृतंक मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, कृतंक एक आपका हो गया। उसके बाद आपका हो गया रत्नक हो गया, यह दूसरा प्रकार का दांत होता है। रत्नक के अलावा आपका तीसरा क्या हो जाएगा? तीसरा हो जाएगा प्रचव प्रचवर्णक यानी कि अग्रचवर्णक हो जाएगा, प्रीमोलर्स हो जाएगा। इसके अलावा आपका होता है एक चवर्णक। ये चार प्रकार के दांत होते हैं जो मानव शरीर में पाए जाते हैं। कृतंक हो गया, रत्नक हो गया, प्रचवर्णक हो गया, उसके अलावा एक हो गया चवर्णक। तो ये चार प्रकार के दांत होते हैं, इनको आपको याद रखना है। इसके बाद अगला प्रश्न आप हमारा है, मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है? तो मानव शरीर की जो सबसे बड़ी हड्डी होती है इसको हम कहते हैं फीमर, यानी कि जो जांघ की हड्डी होती है मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी होती है, यानी कि ऑप्शन आपका जो सी है बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न आप हमारा है, मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी होती है? तो मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि होती है पीयूष ग्रंथि, यानी कि ऑप्शन आपका जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा। जो पीयूष ग्रंथि होती है या मानव शरीर की सबसे जो है आपकी छोटी ग्रंथि होती है, तो ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, पीयूष ग्रंथि। इसके बाद अगला प्रश्न आप हमारा, इंसुलिन का जो निर्माण होता है किस अंग में होता है, आपको बताना है।
तो इंसुलिन का जो निर्माण होता है आपका हो जाएगा तो अमाशय, इसका राइट आंसर रहेगा अमाशय में। तो ऑप्शन आप बी याद रखिएगा, इंसुलिन का निर्माण जो होता है अमाशय में होता है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हड्डियों के अध्ययन को हम क्या कहते हैं? तो हड्डियों के अध्ययन को हम क्या कहते हैं? तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, हड्डियों का जो अध्ययन होता है इसको हम कहते हैं ऑस्टियोलॉजी। तो ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑस्टियोलॉजी, यानी कि इसके अंतर्गत जो हड्डियों का अध्ययन किया जाता है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, मानव शरीर में पॉलिश किए हुए चावल के उपयोग से कौन सा रोग होता है, आपको बताना है। तो मानव शरीर में जो है पॉलिश किए हुए चावल के उपयोग से कौन सा रोग होता है? तो आप ध्यान दीजिएगा यहाँ पे बेरी बेरी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो, जो भी मनुष्य पॉलिश किए हुए चावल का उपयोग करता है तो उसके शरीर में कौन सा बीमारी उत्पन्न हो जाती है? तो पॉलिश किए हुए चावल से जो बीमारी उत्पन्न होती है उसका नाम है आपका हो जाएगा बेरी बेरी, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही हो जाएगा। आप इसे ध्यान दीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न और कई बार एग्जाम में यह पूछा भी गया है, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पर हमारा है, खट्टे फलों में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो खट्टे फलों में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो आप ध्यान दीजिएगा, खट्टे फलों में कौन सा विटामिन मिलता है? तो विटामिन सी जो होता है खट्टे फलों में मिलता है। तो ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, खट्टे फलों में जो है विटामिन सी सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा क्या कह रहा है देख लीजिए, और निम्नलिखित में से कौन सा आहार मानव शरीर में नए ऊतकों की वृद्धि के लिए पोषक तत्व प्रदान करता है? तो इसमें से जो पनीर होता है, ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही हो जाएगा। जो पनीर होता है यह मानव शरीर में नए ऊतकों की वृद्धि के लिए पोषक तत्व प्रदान करता है, तो ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है। फंक ने किसका आविष्कार किया था आपको बताना है। तो फंक के द्वारा दिए गए ऑप्शंस में से किसका आविष्कार किया गया था? तो फंक ने जो है आविष्कार किया था विटामिन का, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही जाएगा, विटामिन का आविष्कार किया गया था फंक के द्वारा। तो ऑप्शन आपका जो है यहाँ पे ए है बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आप हमारे विटामिन क्या होते हैं? तो विटामिन क्या होते हैं? तो आप ध्यान दीजिएगा, विटामिन जो होते हैं, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा कार्बनिक यौगिक, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही। जो विटामिन होते हैं ये कार्बनिक यौगिक होते हैं। और भोजन के वर्ग में प्रति यूनिट कैलोरी की मात्रा सर्वाधिक किसमें होती है? तो प्रति यूनिट सबसे ज़्यादा जो कैलोरी की मात्रा होती है मिलती है आपकी वसा से, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, वसा से जो है प्रति यूनिट कैलोरी जो है सबसे अधिक मात्रा में मिलती है। तो ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, वसा से। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, और सेब का हृदय रोगियों के लिए विशेष महत्व है, तो आपको बताना है सेब किसका सबसे महत्वपूर्ण स्रोत होता है। तो सेब जो होता है यह किसका सबसे महत्वपूर्ण स्रोत होता है? तो आप ध्यान दीजिएगा, सेब जो होता है यह पोटेशियम का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत होता है। तो ऑप्शन आपका जो डी है बिल्कुल सही हो जाएगा। जो आपका सेब होता है या पोटेशियम का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत होता है, जिसके बारे में आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। जो सेब होता है यह पोटेशियम का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत होता है। आज का लास्ट प्रश्न यहाँ पे हमारा है, पेलाग्रा किस विटामिन की कमी से होता है?
तो विटामिन बी टू की कमी से जो है पेलाग्रा यानी कि चर्म रोग बीमारी होती है, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा, जो चर्म रोग बीमारी होती है जिसको हम हिंदी में पेलाग्रा कहते हैं, यह जो होता है इंग्लिश में पेलाग्रा कहते हैं, यह विटामिन बी टू की कमी से होता है, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। तथा विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या होता है, तो riboflavin sorry vitamin B three हो जाएगा यहाँ पे, विटामिन बी थ्री हो जाएगा यहाँ पे, सभी ऑप्शन आपके गलत दिए गए हैं। तो जो पेलाग्रा नामक बीमारी होती है यह विटामिन बी थ्री की कमी से होती है, विटामिन बी थ्री की कमी से जो है और चर्म रोग यानी कि पे, पेलाग्रा नामक बीमारी होती है। तथा विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम क्या होता है, विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम होता है नियासिन, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने हमने 50 महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस कर लिया है जीव विज्ञान के। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.